तो दोस्तों स्टार्ट होगी अपनी लद्दाख ट्रिप देव भूमी हिमाचल में आपका स्वागत है दिल्ली से मैंने कैमरा अन नी किया मैं कभी करता नहीं आपको पता है दोस्तों बहुत बढ़िया नजारा दिख रहा था था मैंने गाड़ी रोकी अभी मैं बिलासपूर से 40 किलोमेटर पहले हूँ आज ये कुल्लू या मनाली रुकूंगा सुबह निकलूंगा ले के लिए आज कुछ ज़्यादा वीडियो बनाऊंगा नहीं में दाकि आप लोग बोर ना हो दोस्तों अपनी लद्दाक ट्रिप स्टार्ट हो गई है पहली नाइट स्टे किया था कुल्लू में स्टे करना था मनाली में रात को लेट हो रहा था तो फिर यहीं रुक गए थे भारतवाद जी भी हैं पैदान है और विशाल है साथ में अब दोस्तों मनाली पार कर लिया है यह जो अटल टर्नल वाली रोड है जो लद्दाक वाली रोड है यह गाड़ी के उपर खचर लोड हो के जा रहे है अभी यह गाड़ी पर लोड हो रहे हैं आगे जाके इनके उपर कोई दूसरा लोड होगा लेकिन सवाल ही उटता है कि अभी मैं नाश्टा ढूंड रहा हूँ, मैं कोछ चाय भी नहीं मिली है, रखे हुए बिस्किट तो खा ली है, सुवे सुवे होटल से निकला था, पीछे की गाड़ी में वारत दो आज लोग आ रहे हैं, लेकिन अभी एक जगे पराठे की खुछ चाय पीने के आज़त है, अभी चाय भी नहीं मिली है, अब मैं देख रहा हूँ, कोई खुला हो, क्योंकि सुवे सुवे एक दम से किसी क्या पहुच जाओ, तो बासी नहीं देदे, यह भी है, अट लीस्ट चाय तो मिले, बिस्किट मेरे पास है, डिप करके खालूंगा, सामने ग्लेशियस दिख रहे है, यह आर्मी के ट्रक्स आ रहे है, यह लद्दाग से ही आ रहे होंगे, अभी इस धाबे में मिल गया है, आट दे दिया है, भारत दौज अभी आए नहीं, पीछे गड़ी आ रहे है, तो इनके लिए आट दे दिया है, यहां का व्यू देखि यह 10,40 फीट की उचाई पर है, इसका मैंने पहले वीडियो बनाया हुए जब मैं पिछली बार मना लिया आया था, लेकिन इस बार लद्दाग जाने के लिए इसका इस्तिमाल कर रहा हूँ, जिसके लिए यह बनी है, यह देखिए शुरू हो गई, अटल टनल, दोस्तों जो यह अटल टनल है, यह इसका अल्टिटूट तो इतना हाई है, 10,040 फीट पे, इसकी लंबाई भी करीब करीब 9 किलिमेटर के आसपास है, मुझे एक्जैक्ट याद नहीं आ रहा कितनी है, लेकिन अब जो लोग मना ली आते हैं, जैसे पहले रोतांग पास दे तो इसके बाहर तो मैं निकला वह हूँ, उसके बाद मैं रोतांग पास की तरफ मुड़ गया था, लेकिन आगे के लॉंग की तरफ तो पहली बार जाना हूँ लगदा की तरफ, तो आप जो लोग मना ली आते हैं, सोलांग वैली जाते हैं, सोलांग वैली के बाद फिर हैं, और ख्लाब आउस जाना है, रोतांग पास तो हर वक्त नहीं जा सकते हैं, लेकिन अटल टंल हर वक्त जा सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है, तो बर बहुत जादा हो जाती हैं यहां पर भी, और अगर जैसी भी क्लियर ना करे तो गाड़िया फसने लगती हैं, दिसम्बर जनवरी में कभी कभी ऐसा होता है अब दोस्तो अडल टैनल का एंड आने वाला है 9 किलोमेटर लंबी टैनल को 60 किलोमेटर पर आवर की स्पीड से अगर आप क्रॉस करोगे तो आपको कितना टाइम लगेगा मुझे नहीं आता इसलिए सवाल पूछ रहा हूँ अब से मेरे गयाल से तो 9 मिनटी लगने थी यह यह देखिए बाहर आगए हम थोड़ा सा आपको अंदर पॉलुशन सा फील होता है यह आ गया अग्जिट धूप मस्त ओहो कितनी तेज़ धूप है और यह है नजारा सामने का यहां से अगर हम लेफ जाएंगे तो जाएंगे ले लड़ दाक राइट जाएंगे तो आ जाएगा रोतांग पास यह जो राइट का नजारा आप देख रहे हो इस पर अगर आप चले जाओगे तो रोतांग पास या रोतांग ला एक चीज बता दो दोस्तों आपको ला का मतलब होता है पास अगर कोई बोले नाथू ला पास तो गलत है नाथू ला बोलो या फिर नाथू पास और ऐसे लेक को बोलते हैं सो टी एस ओ सो तो पैंगोंग सो, सो मुरीरी तो सो मुरीरी बोल दिया तो फिर लेक लगाने की जरूद नहीं है और मुरीरी बोला तो फिर लेक लगाओ तो हम चल पड़े हैं ले लद्दा की तरफ ये केलॉंग यहां से 38 किलोमीटर है वहाँ पे पेट्रोल पंप है तो वैसे अपनी गाड़ी में पेट्रोल है लेकिन वहाँ पर टॉप अप करके फुल करा लेंगे क्योंकि उसके बाद शायद लेह में ही मिलेगा मेरी गाड़ी फुल टैंक में प्लेन सर्फिस में साड़े छह साथ सो किलोमीटर चल जाती है देकिर ये पहाड का रास्ता है तो चलिए फिर आगे मिलते हैं दोस्तों ये देखे ब्यूटी यहां की अभी भारतवाज की गाड़ी पीछे रह गए तो मैं इंतियार कर रहा हूँ इस साइड का विव ये है ये देखे दोस्तों लेल अद्दा के रास्ते की ब्यूटी ये तो जंडे लगे हैं ये तो जो बहुत धर्म है उसके लिए यहां भी लगे हैं वहां भी लगे हैं ये सामने से एक रिवर स्ट्रीम आ रही है नीचे बहुत सारे खेत हैं उपर ये ग्लेशियर्स है वहां पे जो पहाड़ी है बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि रेजर शार्प एज़ेज हैं बिल्कुल चाकू है अब ट्रक जा रहा है फिर भी मैं अपनी बात कम्लीट कर देता हूँ ये देखिए थ्री सिक्स्टी डिग्री व्यू भारत द्वाज पीछे रह गए है मैं दिने दर बढ़ रहा हूँ वो बादलो की शेड़ो आ रही है रोड वैसे तो अच्छी है दोस्तों लेकिन कहीं कहीं पैचेस है वो खराब हैं लेकिन इत्रे भी खराब नहीं है आप देख रहा हूँ ऐसा कोई दिक्कत नहीं है अभी तक सेलेरियो लाने में कहीं कोई दिक्कत नहीं हुई है जहां दिक्कत होगी आपको बताऊंगा यह दोस्तों बड़ी सुन्दर लेक आई यह रस्ते में यह देखिए ग्लेशियर बिगल रहे है अब इसके बाद यहां से अगर निकलेगा तो ओवर्फ्लो करके रोड क्रॉस करके निकलेगा वारिश में निकलता होगा लेकिन बाकी टाइम पीला-पीला पता नहीं क्या पड़ा है बोट तो नहीं लग रही है कुछ और नहीं होगा यह शायद बोट है दो-तीन डावे हैं वहाँ पर एक डावा यहां पर भी है अब यह देखें दोस्तों ब्यूटी इसको बोलते हैं ब्यूटी यह नदी बह रही है इस तरह से यह डावे बनाए हुए है यह देखें बहरात द्वात जी अभी तक आये नहीं है लेकिन बात हो नहीं फोन पर तभी बाराचा ला आएगा वहाँ टाइम बिताओंगा तब शायद कवर कर ले हैं ठंडी हवाँ चल रही है जैकेट पहनने वाई ठंड अभी नहीं आई है लेकिन बाराचा लावे तो जैकेट पहनने कड़ेगी उसके बाद फिर ठंड कम हो जाएग है तो यह जो सुंधरता है अनमैचबल है बहुत ही 're and और अभी तो यह सुंदर जगह स्टार्ट हुई है अभी तो पाटी शुरू हुई है यह बोल सकते हैं पिक्चर अभी बागी है दोस्तो जो रस्ते में ढहबा है यहांपे नाइट स्टेग भी आप्सिन है गद्दे हैं रजाई है पलंग है यहां पर आप सो सकते हो बाहर वाश्रूम भी बना हुआ है यहां नाइट स्टे का क्या चार्ज होता भी है यह रुखने की जगे है सामने की ब्यूटी यह है तो जरूरी नहीं कि आप कैम्प लेकर आओ अगर आप कैमपर भी हो तो आप आराम से 200 रुपर देंके रुख सकते हो आपके वह ले लाप्जाक के लिए ऑटो भी आते हैं आप यहां पर काम चल रहा है कि इस तरह के क्रेट वाले जाल बनाने का लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग है जो ऑटो से आई होते हैं यह भूमने होते हैं कि क्या यह करला से आए है कि करला का आई पूछता हुन से करि अ करिला question नहीं हमाल्या कने ड्यकर हुड़ा रिक्षा कर ले imposing द्याक वे एक जी बाइवक्षा कर लूख जी बाइवग कर में यह भांक बधना कर दो कि अबधना कर दो को अरहा जो के छाइव ये का डीव सिर्षा को लाप का ये आप सम्टड़े में ए तर दो कम घू सूर को, तैक यह रिक्षा को अछोड़े कि। एस भीसको। यह रिक्षा रेस्ट लेक्षिंग अचराओव利 कि ता मैंने के लेक्षा कि रखे लेक्षा के मैं टोड़े? तिनक्यों तेंक्यों टैंक्यों यहां से फ्लॉट आया होगा उससे रोट खराब हो गई है पहले दिया डामर की रोट थिए यहां पर अब बिल्कुल पत्थर ही पत्तर है पानी आ रहा है लेकिन गाडी निकल रही है कोई प्रॉबलम नहीं हो रही है कितनी दूर की है नहीं मालूम लेकिन जितनी भी दूर की है कोई दिक्कत नहीं है दोस्तो केरला से 40 आटो आए हैं वो रेस लगा रहे हैं हमालें रेस करके हाट्रस निकल चुके हैं एक यह भी जा रहा है इसमें थांस साथ में फार्नस ही हैं दोस्तो इस ब्यूटी देखाएख और बाइब और बाइकरद तो बहुत सारे हाते हैं यह डिशावर के जाते हैं सारे हेमालें पहरे हैं पहों है सामने की ब्यूटी देखिए यह उनके दो बाइट लाड़ी में है खराब होगी होंगी सपोर्ट वीकल पे डालती इनोंने लेकिन यह नजारा लेक्ने जितना क्याम्रा कप्चर कर पा रहा है उतना में आपको दिखा रहा हो वाइड अंगल लगा ज्यादा ज्यादा आजाए लेकिन देखिए कितना सुंदर नजा रहा है यह है लड्दाक की ब्यूटी अगर आप लड्दाक आईए तो अब बहुत ज यह देखें कितना सुंदर नहीं जा रहा है यह जानने परकुल बर्फ से लदेवा पहाँ है यह पूरा थी स्क्षिरी की दूझे कि जहां बारे शुरू हो गए यह लगता है मुझे स्नोफॉल देखने को मिलेगा बारा लाचा पास पर क्योंकि उपर वो देखें वहाँ स्नो किर रही है जो दुगा सा बन रहा है वो स्नोफॉल है यह दोस्तों फिर से आगई आफ रोडिंग पानी वाला रास्ता है पत्थर हैं काफी सारे तो इसमें ध्यान देना हो गहीं लग गई लग गई लग गई तो यहां से लोगों ने शॉर्ट कट बना दिया यह ट्रक जा रहा था मुझे मुझे लगा किसी अलग रोड भी जा रहा है वहां पत्थर लग रहे हैं गाड़ी में तो यह शॉर्ट कट है थी दिखे वादा ने हुंडे की कौन से गाड़ी है तो अब यह सफेद गाड़ी को देखते कहांस जाता है उसको भी नी मालूम च ले जाकि थोड़ा चाड़नी रही थी तो फर मैंने थोड़ा सा बैक करीब जटके से निकाली तो निकल गी तो मतलब अभी तक का थोड़ा सा एक जहां पर प्रॉब्लम महसूस हुई वो जगए ये थी ऊची दोस्तों सामने बड़ा कि खतर्णाक सा रास्ता है और इसके बगल में लेक है और ग्लेशियर से सुंदर न जा रहा है लेकिन सामने खत्रा है तो मैं पहले slot करता हूं और गरी निकल निकलता हूँ निकल गई वैसा तो दोस्तों में आ गया हूं बारा लाचा पास पर और हल्गा अल्गा स्नोफॉल हो रहा है आप है इसे देखिए यह गड़ी गड़ी अपनी और बहुत ठंड़ हल्की अल्की स्नो की जो है बूने आ रही है ठंड बहुत है मैंने जैकेट पहल लिए और मैं आपको वहां से भी दिखाता हूं सी दोसों यहां का एल्टिटूट है 14,000 फिट से ज़्यादा सांस कमा रही है और रोतंग पास से ज़्यादा है बत्रीनाथ केदारनाथ से भी ज़्यादा है हवा कम है अब है एक दम एक आपको फील हो रहा है बीच में मुझ से सांस जबकि मैंने डाय मोग खाई हुई है और यह पीशे का नजाना देखुआ है गजब जोगी है गजब है एक में आपको 360 डिगरी को दिखाते हैं आथ गलब से बाहर है ठट लग रही है गलब्स में गलब्स हैं गाड़ी में लेकिन सूटकेस में हैं बहुत हैसी घूमते रह स्नो की वो छोटेशे ड्रॉबलेट्स आ रही है वो सामने हेवी स्नो फूमते हैं आज जो कैमरे के अलब जैकेट के बाहर हां थे हैं बहुत ठड़ लग रही है है रा सब गजब नजा रहें दोस्तों गजब मैं बाहर बार बार बोल रहे है ऑलचाप है बाई रोडा आए पो दिखी लेते हैं रास्ते की देखे तो आफ लाइट्वे अपर से देख पाते हैं दूपelp count की कि इस ओभ वाहर चोटी सी बने आरी देखता हूं लेकिन मेरी जैकेट में दिखिया है, जो स्फ्नोंफॉल हो रहा है, बहुत हलका हलका हो रहा है, लेकिन जैकेट में आवाज भी आरी है और वो उपर महौल बन गया है ये देखी दोस्तों सामने उपर ये स्नोफॉल जो आपको ये बादल से दिख रहे हैं ये बादल नहीं है ये स्नोफॉल हो रहा है हैवी स्नोफॉल हो रहा है साइट वहां सामने हो रहा है वो एक लेक ने जरा रही है इस साइड नहीं हो रहा है वहां हो रहा है यहां हो रहा है यह दोस्तों तीन लोग है जो साइकल से ले जा रहा है अलाकिन कर सपोर्ट विकल होगा वरना सामान कहा है are you going by cycle? कहां से? मनाली से अच्छा तो सामान कहा है अच्छा गाड़ी में तो सपोर्ट विकल है इनके साथ में वो जो यह महिंद्रा पिक अप है यह मनाली से ले तक जा रहे है अच्छा यह बाराचूला पास यह जगह पर है 4850 मीटर्स और यह इनका सामान है खाने पिने का और यह लग cycle की expedition पर निकले हुए है गजए भिम्मत है भाई 200-300 किलोमेटर है लेकिन जैसे पत्थर है यहां भी देखके चलना पड़ेगा वही बहां डूंड रहा था नीचे की बाराचूला पास का पत्थर कहां है तो ऊपर था कि जहां देखिए चारों तरफ भर फीबर और स्नोफॉल भी हो रहा है मुझे ठड़ लग गई है गला पैट गया नाग जम गई है एक दम लिप्स पर भी जो ना चुन-जुनी सी आ गई है तो स्नोफॉल हो रहा लगातर इतना ज़्यादा नहीं हो रहा कि विंडशील पर टिक पाए जब आप नीचे उतर रहे तो पूरी टकरा रही है वो आपसे स्नो की ड्रॉबलेट्स दोस्तों फिर से खराब रास्ता आ गया तो इसमें यहां देखिए पत्थर का है यहां लग सकत है तोड़ा सा समाल के और मैं दोनों टायर जो पात्वे बना उस पर नहीं चला रहा है एक टायर को मैं बीच में रख रहा हूं तो उससे क्या है लो ग्राउंड क्लियर की वज़ए से भी गाड़ी लगती नहीं है मैं लग्दा खाने के पहले क्या किया था गाड़ी के पीछे लग जाता है तो यहीं वज़े कि जहां पर अभी लगे थे पत्थर आगे तो लगे पीछे पेट्रोल की टंगी में कुछ नहीं हुए यहां वे दोस्तों रास्ता खराब है और एक साइड में पूरी बर्फ की दीवाल मैं दीवाल बोल देता हूं तो लोग टोकते ह कि दीवार बोली है चलो जी बर्फ की दीवार है लेकिन ऐसा कोई बहुत पीछ में पैचेज आते हैं ऐसा कोई खराब नहीं परस उसमें आपको द्यान से चलानी हैं अगर लोग राओंड क्लीए है कि उन पैचेज में खड़ी हो गई तो कांट हो जाएगा पर सपोर्ट आपको मिल जाएगा अब जैसे आप किसी भी रास्तेप चलते हो चतना ट्राफिक होता है उतना ही ट्राफिक यहां भी भी है मेरे पीछे के नोवा आ रही है आपने देखा भी ट्रक क्रॉस हुए ट्राफिक की कोई कमीन बाइकर जा रहे है इस बाइकर ने सलमान खान वाली जैकेट पहनी हुई है अब दोस्तों एक जगे और आगी जहां पानी भरा है धीरे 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 निकालूँगा क्योंकि पत्थर में होता गया अगर आपने तेज स्पीड से निकाली तेज स्पीड से आपकी गाड़ी का जो लो ग्राउंड क्लेंस की गाड़ी होती है उसका बंपर टिक जाता है बंपर टिकता है तो टायर फ्री हो जाते है तो कभी भी जहां पानी भरा और पत्थर होने के चांसे हो वहां आप तेज मत निकाली है धीमें एक बार टकरा जाएगे रुक जाएगी गाड़ी बैक करके आप गाड़ी का डिरेक्शन चेंज करके निकाल लोगे तेजी से वह चड़ जाएगी उसके उपर और फिर वह निकलेगी नहीं धक्का मार के निकलेगी या खीच के निकलेगी तो ये याद रखिए कि ये जो चट्टान है इसका शेप या तो शिवलिंग की तरह दिख रहा है या फिर नागर शैली में बना हुआ मंदिर ये देखिए आप सामने मैं जूम करता हूँ ये चट्टान इसका शिवलिंग समझ लेजे या नागर शैली में बना हुआ मंदिर आस पास का नजारा ऐसा है ये देखिए ये देखिए दोस्तों एक लेख है इस लेख का आधा बानी बर्फ बना हुए सारे पहाड बर्फ से लदे हुए यहाँ मैं कॉफी पीने के लिए और नागर बना हुए क्योंकि बहुत ही नीन सी आरही है और फॉर्जा चुंचुनी सी लग रही है लिपस में और ऐसा हाथ में तो जो मैं ना सुना हुआ ना कि आल्टिटिट सिकने से नीना दी मैंने कहीं वो नीना हो तो मैंने का कॉफी पी लूँ क्योंकि मेरे साथ वाले जो है बहुरत दो आज टीम पीछे ले गए है यहां नेटवर्क भी नहीं आ रहा है रुक के बेट करने का कोई फाइदा नहीं है अनाम से आगे बढ़ते जाओ पैसे शहेगी है वही मुलाकातों की इस तरह से यह धाबे बनाए होते हैं एक दो तीन चार पांचे साथ नोटस है इसमें रुगने का इंतियाम होता अगर रुगना हो तो दोसमें ने जैसे पिछली बार दिखाया था दोसर रुपए पर बैड में आपको बैड मिल जाएगा रजाई मिल जाएगी खाना ओडर करके खालो वाश्रूम इनों पीछे बनाए होते हैं एक दो तीन चारह सब के पीछे वाश्रूम बने होते हैं इंडिन स्टाइल होते हैं पानी बगड़ा बगट सिस्टम होता है ब दोस्तों अभी लेह करीब 250 किलोमेटर दूर है टांगलांगला 161 किलोमेटर के असपास दूर है अब ही जहां पर हूँ अब मैं धीरे धीरे नीचे उतरना शुरू हूँ यहां पर ऑक्सिजन के लेवल बहुत ही लो है क्योंकि आभी आपने देखा था मैंने 12 लाचा पास क्रॉस किया था वो 14,000 प्लस था और ऑक्सिजन के जो कमी दोस्तों होती है तो अब ही मैं बोल रहा हूं मुझे कमी महसूस हो रही किसी को कम किसी को जादा होती है लेकिन सबको होती इस वक्त चीजस आपको बता दूँ कि अगर आप लेह लद्दा खा रहे हैं ऑक्सियान की कमी महसूस होना कोई बड़ी बात नहीं है सब को ही होती है इसके लिए डायमोक्स की टेबलेट बोली जाती जो कि मैंने सुबह खाली थी आपको क्या नहीं करना है मैं आपको एक बात बाता दूँ जब आपको सांस आनी क अगर आप अपनी बॉड़ी की एक्टिविटी को ज्यादा तेज करोगे तो वह समस्या बढ़ती जाएगी अगर आप जोड़ जोड़ से सांस लोगे ना तो भी आपको प्रॉब्लम जाए कि जितनी ज्यादा कोई भी आप तेज वाक करोगे तेज बात करोगे कुछ भी कर होती है ठीक है ना तो कैपिलरी में ब्लड होता है ब्लड में ऑक्सिएन घुल जाती है ब्लड की सप्लाई हो जाती है और जो ब्लड के अंदर कार्बन डियोक्साइड होती है वह इसमें चली जाती है मिन्स वह लंग्स के तुरूब आहर निकल जाती है अब होता क्या है ऑक जब ऑक्सीजन कम जा रही है तो हवा का दबाव जब दबाव कम हो गया तो जो प्लाजमा भरा हुआ कैपलरी में